नमस्कार, Pradeep Kaushik, motivational trainer and speaker, आप सब लोगों का आपके अपने चैनल Ek Safar Mere Saath में दिल से स्वागत करता हूं। अभी पिछली वीडियो में मैंने ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट के बारे में बात की है। अब हम बात करेंगे O B C N C L certificate के बारे में जो दिल्ली वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं without any wasting time. Okay, तो इसमें क्या होता है, वही सेम एक साइड में लिखा होता है form O B C slash N C L, O B C N C L certificate लिखा होगा ऊपर, फिर उस पर लिखा होगा this is certified that Shri Shrimati Kumar, जो भी है नाम उसका, son of daughter of Shri Shrimati जो नाम है, of village town district division is the state union territory, आपका बिलोंग टू the जो आपकी है O B C N C L community that is recognise as a backward class under government of Delhi. जो आपकी कम्युनिटी जो कास्ट है वो उसमें काउंट होती है। Ministry of social justice and empowerment resolution number जो है, डेट is Shrimati कुमारी नाम है एंड और his her family ordinary residing in the, जहाँ रहते हैं आप, district division of the state union territory. This is also to certified that he she does not belong to the person section creamy layer. ठीक है, अगर वो क्रीमी लेयर से संबंध रखती है तो उसका नॉन क्रीमी लेयर नहीं बनेगा। Mention in column three of the schedule to the government of India, जो शेड्यूल थ्री है उसमें कॉलम नंबर तीन में जो लिखा हुआ है उसके अनुसार। Department of personnel and training dated आठ नौ ninety three which is modified by O M इतने इतने नौ तीन दो हज़ार चार। फर्दर मॉडिफाइड, ये मॉडिफिकेशन होते रहते हैं। और आपका डेट इधर रहेगी, सील रहेगी और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के साइन रहेंगे, district magistrate, deputy commissioner, any other competent authority. तो ये आपका एक O B C N C L certificate हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें please delete the word which is not applicable, ये तो वो हो जाएगा। अब है आपके लिए क्या-क्या चीज़ रिक्वायरमेंट है। सबसे पहली बात ये है, इसमें आपको जो दिक्कत आती है सब बना, बना लेंगे अपनी डिटेल देकर, आधार कार्ड, पैन कार्ड और जो भी आपके पास में प्रूफ है, जो आपके नियरेस्ट आपका जो जहाँ ई सर्टिफिकेट का जो बनते हैं वहाँ पर आप जमा कर सकते हैं। इसको आप बनवा खुद भी अप्लाई कर सकते हैं साइबर कैफ़े पर जाकर। ठीक है, लेकिन आपको अगर आपको नौकरी पानी है दिल्ली में as a OBC of Delhi, तो आपके पास में 1993, 8 अक्टूबर 1993 का कोई सबूत होना चाहिए कि आप उस टाइम पर दिल्ली के निवासी थे। आपके अंकल का, किसी भी पैटर्नल कोई अंकल हो, फादर हो, कोई भी हो, उसका प्रूफ आपके पास में होना चाहिए। और जो NCL है, नॉन क्रीमी लेयर है, ये हर साल चेंज होता रहता है, इसलिए ये हर साल उसको चेंज करवाना होता है, क्योंकि नॉन क्रीमी लेयर इसका मतलब होता है कि आपकी इनकम कितनी है, ठीक है। वो इनकम घटती बढ़ती रहती है, बढ़ती रहती है, घटेगी तो क्या कि अगर इतनी इनकम है तो ये क्रीमी लेयर में है, अगर इतनी है तो ये नॉन क्रीमी लेयर है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना OBC सर्टिफिकेट तैयार रखें और अपलोड इन ई डोजियर। सबसे पहली बात है कि आपके पास में 1993 का प्रूफ ज़रूर होना चाहिए, जिसको वो चेक करते हैं आपके फिजिकल वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स में, तो वो आपके पास में ज़रूर होना चाहिए। बाकी उसमें बहुत सारे हैं, आपकी पासबुक भी चल जाएगी आपकी, कोई भी आपके पास में प्रूफ हो 1993 का जो दिल्ली प्रशासन से संबंधित हो, ठीक है। तो ये आप अपने पास जरूर रखिए for to avoid your disappointment, ठीक है। तो अपने को सुरक्षित रखने के लिए, अपनी सीट को सुरक्षित रखने के लिए आप ये काम कीजिए, तो आपका भगवान बेड़ा पार करेगा। जो OBC वाले हैं, सबसे ज़्यादा दिक्कत OBC दिल्ली वालों को आती है, उनके मार्क्स आ जाते हैं और फिर वो घबरा जाते हैं, क्योंकि उनके पास में जो OBC वाला सर्टिफिकेट है वो प्रॉपर नहीं होता है। तो अपना पहले से ही प्रॉपर सर्टिफिकेट बनाएं OBC का। और कहीं कहीं यही मेंशन है कि शादी कर लेने से वो OBC मान्य नहीं होता कभी कभी, क्या स्थिति है वो भी उसमें दी होती है। तो ये भी ध्यान रखें कि अगर आप OBC से किसी शादी कर लेते हैं तो आप OBC में आ जाएंगे, ऐसा मुमकिन नहीं है किसी किसी केस में। वो केस क्या है वो उसमें मेंशन होगा, आप कंसर्न साइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो मुझे यही बोलना था कि आप लोग एंड टाइम पर जब आपका ई डोजर भरने का टाइम आता है उस टाइम पर पैनिक न हो। तो मैंने बता दिया है कैसे कैसे क्या होता है। सबसे पहले कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के साइन होने चाहिए, NCL का हर साल रिवाइज होता है, वो होना चाहिए। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।